अस्सलामुअलैकुम, this is doctor MUHAMMAD SHAFAY और आज बच्चों हम एक नई वीडियो के साथ हाजिर हुए हैं। बेसिकली हमारे पास जो NUMS है उसने अपना mdcat announce किया है, ठीक है। इस ईयर का जो mdcat है बेसिकली उन्होंने वो अनाउंस कर दिया और उसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें उन्होंने बताई हैं अपने एडवर्टीजमेंट के अंदर। कब से REGISTRATION स्टार्ट हो रही है, क्या syllabus है, क्या Test Date है, आया mdcat स्टूडेंट जो सिर्फ गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस को देखना चाहते हैं, वहाँ जाना चाहते हैं, क्या उनको Apply करना चाहिए, नहीं करना चाहिए। हम इस वीडियो के अंदर इन सारे पॉइंट्स पे बात कर रहे होंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आपको पता है कि जो NUMS है ये अपना एक अलग mdcat करवाता है और इसके साथ जो एफिलिएटेड मेडिकल कॉलेजेस हैं बेसिकली उनके लिए ये एग्जाम करवा रहा होता है, जिसे आप NUMS MDCAT का नाम दे रहे हो। तो अच्छा, इस ईयर NUMS MDCAT के अंदर आपको पता है ऑलरेडी कि NUMS के साथ एक ही इंस्टीट्यूट है जो पब्लिक कॉलेज है, यानी कि पब्लिक सेक्टर कॉलेज है, that is army medical college Rawalpindi, ठीक है। आर्मी मेडिकल कॉलेज रावलपिंडी के अंदर एमबीबीएस की तकरीबन कोई 200, ठीक है, एमबीबीएस की तकरीबन 200 और बीडीएस की तकरीबन कोई 50 के करीब ओपन मेरिट सीट्स है, ठीक है, 50 के करीब ओपन मेरिट सीट्स हैं। पूरे पाकिस्तान से बच्चे इसमें जो है वो Apply कर रहे होते हैं। अच्छा, अब बेसिकली उसके अलावा जितने भी कॉलेजेस हैं these are private medical colleges, जिसके अंदर हमारे पास बहरिया यूनिवर्सिटी कराची आ जाता है, CMH Bahawalpur, CMH Kharian, CMH Lahore, CMH Multan, इसी तरीके से फ़ज़ाइया मेडिकल कॉलेज इस्लामाबाद, फ़ज़ाइया रुतफ़ा medical college Karachi, foundation university medical college Islamabad, ठीक है, hitech institute of medical science Taxila, ठीक है। उसके अलावा हमारे पास Karachi institute for medical sciences KIMS, ठीक है, kips भी आ जाता है हमारे पास जो कराची में मलीर कैंट के अंदर है। अच्छा, उसके अलावा यहाँ पे एक बड़ा इंपॉर्टेंट है that is NUST, ठीक है। नस्ट ने जो अभी लास्ट ईयर अपना एक मेडिकल स्कूल खोला आ, उसको भी इन्होंने अफिलिएट करवा दिया विद NUMS और ये प्राइवेट सेक्टर की कैटेगरी के अंदर आ गया है। उसके अलावा kips, ठीक है, Quetta institute for medical sciences ये आ जाता है, फिर वाह मेडिकल कॉलेज, ये तमाम एमबीबीएस के लिए हैं। फिर हमारे पास बीडीएस के लिए अगेन बहरिया यूनिवर्सिटी का डेंटल सेक्शन आ जाता है, सीएमएच का, सीएमएच मुल्तान का डेंटल सेक्शन आ जाता है, सीएमएच लाहौर का डेंटल सेक्शन आ जाता है, foundation university of dentistry Islamabad आ जाता है, हाईटेक डेंटल कॉलेज आ जाता है टेक्सिला के अंदर। ये सारे इनके साथ एफिलिएटेड मेडिकल कॉलेजेस हैं। किसी के अंदर 100 सीट्स हैं, किसी के अंदर 50 सीट्स हैं। अगर आपने प्राइवेट के अंदर भी Apply करना है, यानी कि इन यूनिवर्सिटीज़ के अंदर भी Apply करना है, so you have to appear in the NUMS MDCAT, ठीक है। तो बेसिकली आपको ये पता होना चाहिए कि NUMS MDCAT के अंदर कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज़ को आप टारगेट कर सकते हो। तो पब्लिक के अंदर आप टारगेट कर सकते हो आर्मी मेडिकल कॉलेज रावलपिंडी को एमबीबीएस बीडीएस दोनों के लिए, सही है। इसके अंदर अच्छा यहाँ पे एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात ये आती है कि आर्मी मेडिकल कॉलेज रावलपिंडी के अंदर तकरीबन दो कैटेगरीज होती हैं, ठीक है। दो कैटेगरीज के स्टूडेंट्स वहां पे जाते हैं। एक होते हैं मेडिकल कैडेट्स, मेडिकल कैडेट्स, और एक होते हैं सिविलियंस, ठीक है, सिविलियंस होते हैं। अब अगर मैं बात करूं मेडिकल कैडेट्स की, तो नॉर्मली जो आ, जिसे आप कैप्टन डॉक्टर कह रहे होते हैं ना, ये वो होते हैं जो बेसिकली जाते हैं आर्मी के थ्रू, ठीक है। आर्मी एक अपना सेपरेट टेस्ट करवा रही होती है, आ, वो सिर्फ बॉयज के लिए होता है, जो आ, आम बॉयज होते हैं उनके लिए होता है। अच्छा, जो गर्ल्स हैं उनके लिए आ, कोई टेस्ट नहीं होता, उनके लिए फिर वो कोटा सिस्टम होता है। अगर आपके पेरेंट्स में से कोई एक जो है वो आर्मी में रहा है तो फिर उस हिसाब से वो सारी चीज़ें चल रही होती हैं। तो कैप्टन डॉक्टर वाली कैटेगरी के अंदर ये आपको जाना पड़ता है आर्मी के थ्रू, ठीक है। आर्मी के रिक्रूटमेंट सेंटर के थ्रू आपका एक टेस्ट हो रहा होता है और फिर उसमें आपकी जो है वो ट्रेनिंग वगैरह सब हो रही होती है। अल्टीमेटली वो स्टूडेंट भी आपके पास आर्मी मेडिकल कॉलेज के अंदर जा रहा होता है। अच्छा, दूसरी बात, जो सिविलियंस हैं वो सिविलियंस जाते हैं इस NUMS के टेस्ट के थ्रू, ठीक है। सिविलियंस कैसे जाते हैं? इस NUMS के टेस्ट के थ्रू जा रहे होते हैं। अच्छा, अब आ, इन दोनों कैटेगरीज को मिला के जो हमारी सीट्स बनती है एमबीबीएस के अंदर वो तकरीबन 200 के करीब बनती है, बीडीएस के अंदर 50 के करीब बनती हैं, ठीक है। तो ओपन मेरिट सीट्स 200 हैं आर्मी मेडिकल कॉलेज के अंदर और बीडीएस के अंदर तकरीबन कोई 50 हैं, सही है। तो ये मैंने आपको एक सिंपल सा बता दिया कि क्या हिसाब किताब है और नॉर्मली क्या चल रहा होता है, ठीक है। तो इस ईयर जो एडिशन हुआ है वो नस्ट के नस्ट मेडिकल स्कूल का हुआ है, जो इन्होंने प्राइवेट कैटेगरी के अंदर रख दिए। तकरीबन इसकी भी कोई फीस 15 लाख के करीब करीब है, सही है। अच्छा, अब हमारे पास आता है कि भाई NUMS का exam हो कब रहा है, Test Date क्या है। तो Test Date इन्होंने अनाउंस कर दी है एज पर एक्सपेक्टेशन, जो एक्सपेक्टेशन थी अराउंड फर्स्ट सितंबर 2024, यानी कि संडे को आपका exam हो रहा होगा आ, आपके डिफरेंट सेंटर्स के ऊपर, सही है। तो अगेन ये जो है वो इन मेडिकल कॉलेजेस में जाने के लिए मैंडेटरी है, सही है। अब कुछ इन्होंने डेट्स अनाउंस की हुई हैं, कुछ शेड्यूल अनाउंस किया हुआ है, उसे जरा देख लेते हैं। सबसे पहले REGISTRATION कब से स्टार्ट होगी, this is one of the most important question कि REGISTRATION कब से स्टार्ट हो रही है। अब अगर मैं REGISTRATION की बात करूं तो REGISTRATION स्टार्ट होगी थर्सडे ट्वेंटी जून से, ठीक है। ट्वेंटी जून से स्टार्ट होगी, कब तक चलेगी ये? तकरीबन कोई 10 जुलाई तक आ, चल रही होगी बिना किसी लेट फीस के। सर फीस कितनी है? अबाउट 5200, ठीक है। 5200 ये वो फीस है कि अगर आप पाकिस्तान के किसी भी आ, सेंटर पे exam देना चाहते हो तो ये फीस है तकरीबन कोई 5200, यानी कि अगर आप पाकिस्तान के अंदर रहते हो और फिर आ, कराची, लाहौर या इस आ, पाकिस्तान के अंदर किसी exam सेंटर पे अपेयर होना चाहते हो तो फी है तकरीबन कोई 5200, ठीक है, अगर आप 10 जुलाई तक आ, अपने आप को रजिस्टर कर लेते हो। अब 10 जुलाई को रजिस्टर नहीं कर पाते तो इन्होंने एक लेट फीस के साथ भी विंडो खोली है, दैट इज सेवनटीन्थ जुलाई तक आप रजिस्टर कर सकते हो, बट तब जो फीस हो जाएगी वो हो जाएगी सिक्स थाउजेंड टू हंड्रेड, ठीक है, सिक्स थाउजेंड टू हंड्रेड यानी कि तकरीबन वन थाउजेंड आपको लेट फीस पे करनी पड़ेगी। ये तो हो गया पाकिस्तान के अंदर वाली कहानी, सही है। अब हमारे पास पाकिस्तान से बाहर, भाई NUMS का एग्जाम ना सिर्फ पाकिस्तान के अंदर होता है बल्कि साइमल्टेनियसली पाकिस्तान से बाहर भी डिफरेंट सेंटर्स पे चल रहा होता है, किंगडम ऑफ सऊदी अरेबिया के अंदर और एक वक्त में इन्होंने यूएई के अंदर भी एग्जाम करवाया। तो इस ईयर एग्जाम सेंटर्स क्या है उन पे भी हम बात करते हैं, लेकिन फिलहाल हमारे पास आ, ये आपने याद रखना है कि पाकिस्तान के अंदर अपेयर हो रहे हो तो क्या है, और पाकिस्तान से बाहर अगर अपेयर होते हो तो बिना लेट फीस के आपकी जो एग्जामिनेशन REGISTRATION फी होगी that is about thirty two, thirty two thousand, और लेट फीस की अगर मैं बात करूँ तो लेट फीस के साथ आप फोर्टी टू थाउजेंड के साथ रजिस्टर कर सकोगे। अगेन ये फी नॉन रिफंडेबल होती है, आप इसे रिफंड नहीं कर सकते। अच्छा, याद रखना कि हमारा जो एग्जाम है वो है फर्स्ट सितंबर को, ठीक है। एग्जाम कब है? हमारा एग्जाम है फर्स्ट सितंबर को। फर्स्ट सितंबर को दस बजे ये एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। और इंटरनेशनल सेंटर्स पे किस टाइम पे हो रहा होगा वो उनके एडमिट कार्ड पे नॉर्मली आपको मिल जाता है, सही है। अब uh, सवाल ये होता है कि what is the eligibility criteria to appear in NUMS। आया सर हमारा अभी तो इंटर uh, एग्जाम हो रहा है, ठीक है, और न, जब NUMS का एग्जाम होगा तो हमारा इंटर का जो है वो रिजल्ट नहीं आया होगा, या अभी हमारे एग्जाम चल रहे हैं सर, अभी REGISTRATION ओपन होगी तो हम इंटरमीडिएट के अंदर क्या डालेंगे। देखो वो स्टूडेंट जिसके पास, जिसके पास सिंपल आपके पास क्या होना चाहिए, आपके पास अगर सी एन आई सी है, ऑब्वियसली अगर आप एटीन प्लस हो तो आपके पास सी एन आई सी होगा। अच्छा, अगर आप एटीन, अंडर एटीन हो तो आपके पास बी फॉर्म होगा, या अगर आप ओवरसीज पाकिस्तानी हो तो आपके पास पासपोर्ट होगा या नाइकॉप होगा, ठीक है, ये सब होगा। तो बेसिकली आप इसके थ्रू रजिस्टर कर सकते हो। अच्छा, सवाल ये होता है कि सर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है? भाई वो स्टूडेंट जिसने ट्वेल्थ पास कर ली, उसके पास उसका रिजल्ट है, हो सकता है उसने लास्ट ईयर एग्जाम दिया हो ट्वेल्थ का, वो भी अपेयर हो सकता है। और वो स्टूडेंट जिनका रिजल्ट अभी नहीं आया और आ, हो सकता है कि REGISTRATION के दौरान उनका रिजल्ट आ जाए या उनका रिजल्ट ना आए REGISTRATION के दौरान, वो तब भी अपेयर हो सकते हैं। यानी कि जिन स्टूडेंट्स का भी ट्वेल्थ का रिजल्ट नहीं आया वो भी NUMS MDCAT 2024 के अंदर अपेयर हो सकते हैं, सही है, ये हमने बता दिया। अच्छा, उसके बाद मैंने आपको बताया कि जो NUMS MDCAT है ये कब हो रहा है, फर्स्ट सितंबर को, और NUMS के जितने भी कॉलेजेस हैं उनके अंदर आपको एडमिशन लेना है तो NUMS MDCAT देना पड़ेगा। फिर वो जो pmdc वाला mdCAT होता है वो आपको देने की नॉर्मली जरूरत नहीं पड़ती, सही है, ये आपने याद कर लेना है। अच्छा, अब सवाल ये होता है कि सर NUMS का जो एग्जाम है वो किन किन सेंटर्स पे होगा, पाकिस्तान के अंदर किन सेंटर्स पे होगा और पाकिस्तान से बाहर किन सेंटर्स पे होगा, क्योंकि पाकिस्तान से बाहर भी एक अच्छी तादाद बच्चों की जो है वो अप्लाई कर रही होती है। अच्छा, अब हमारे पास पाकिस्तान के अंदर ये एग्जाम चारों सूबों के अंदर हो रहा होता है, बलूचिस्तान के अंदर क्वेटा में होता है, इसी तरीके से आज़ाद जम्मू कश्मीर के अंदर मुजफ्फराबाद, एबटाबाद, डी I Khan, Peshawar, Sindh के अंदर हैदराबाद, कराची, नॉर्मली कराची में मलीर कैंट में हो रहा होता है। अच्छा, उसके अलावा पन्नू आकिल, ठीक है, पंजाब में डिफरेंट सेंटर्स हैं, इस्लामाबाद में इस्लामाबाद है। अच्छा, इंटरनेशनल सेंटर इस दफ़ा जस्ट एक ही है, किंगडम ऑफ सऊदी अरेबिया, यानी कि सऊदी अरब में नॉर्मली जद्दा की जो एम्बेसी है उसके अंदर ये एग्जाम हो रहा होता है। अगर आप यूएई में रहते हो तो फिर आपको आना पड़ेगा सऊदी अरेबिया, ठीक है। तो ये नॉर्मल सा इन्होंने जो है वो बता दिया कि ये किन किन एग्जाम सेंटर्स को इस दफ़ा टारगेट कर रहे होंगे। अच्छा, अब सवाल ये होता है कि जब आप NUMS का फॉर्म भरते हो ना, इंशाल्लाह जब NUMS की registration ओपन होगी तो I will be explaining whole the registration step, ठीक है। मैं पूरी वीडियो इंशाल्लाह बना रहा हूँ कि how to register for NUMS MDCAT, तो उसके लिए टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अच्छा, अब हमारे पास जो टेस्ट सेंटर है, आप कौन सा टेस्ट सेंटर चूज करोगे? ऑब्वियसली आप पाकिस्तान के अंदर हो तो आप आ, अपने ही सिटी का या अपने सिटी से आसपास, फॉर एग्जांपल अगर आप कराची के अंदर रहते हो तो आप कराची सेलेक्ट करोगे। नॉर्मली आप आ, जब NUMS की registration ओपन होती है ना तो उसके अंदर आप दो एग्जाम सेंटर्स, दो टेस्ट सेंटर जो है वो सेलेक्ट कर रहे होते हो। आ, एक फर्स्ट प्रायोरिटी वाला होता है, ऑब्वियसली वो वही होता है जिस पे आप एग्जाम देना चाहते हो, और एक सेकंड प्रायोरिटी वाला होता है, नॉर्मली उस पर एग्जाम आपको ट्रांसफर नहीं करते, लेकिन अगेन लिखा हुआ है, फॉर्मेलिटी है तो हम आ, देख लेते हैं, सही है। अच्छा, अब सवाल ये होता है कि इस ईयर NUMS का पैटर्न क्या होगा, इस ईयर NUMS का पैटर्न क्या होगा, NUMS का mdCAT का जो एग्जाम है उसका पैटर्न क्या होने वाला है। बहुत सिंपल सा है, देखो याद रखना कि NUMS के mdCAT के दो पार्ट्स होते हैं, एक होता है पार्ट ए, एक होता है पार्ट बी। पार्ट ए में नॉर्मली आपके वही सब्जेक्ट्स आ रहे होते हैं, बायोलॉजी, केमिस्ट्री, फिजिक्स, इंग्लिश, ये सारे सब्जेक्ट्स आ रहे होते हैं, इसमें कोई लॉजिकल रीजनिंग नहीं होता। अच्छा, हमारे पास पार्ट बी के अंदर साइकोलॉजिकल टेस्ट होता है। साइकोलॉजिकल टेस्ट पे बात करते हैं, उससे पहले जरा आते हैं पार्ट ए के ऊपर। तो तकरीबन आपका जो एग्जाम है ना उसका 95% वेटेज, 95% वेटेज जो है वो आपका इससे हो रहा होता है, यानी कि जो आपके नॉर्मल रूटीन सब्जेक्ट्स होते हैं, बायोलॉजी, केमिस्ट्री, फिजिक्स, इंग्लिश, ये वाले। अच्छा, अब NUMS के mdCAT के अंदर 150 एमसीक्यूज आते हैं। कितने आते हैं भाई? 150 एमसीक्यूज। अब 150 एमसीक्यूज का ब्रेकडाउन कैसे होता है, कितने सब्जेक्ट के कितने एमसीक्यूज होते हैं, इन्होंने एग्जैक्टली तो नहीं बताया लेकिन इन्होंने परसेंटेज बताई है। तकरीबन 35, तकरीबन 35 एमसीक्यूज जो है वो आपके होते हैं बायोलॉजी के, यानी कि बायोलॉजी का जो ब्रेकडाउन है वो काफ़ी ज़्यादा है, ये बनता है तकरीबन 52.7, अब 52.5 सॉरी, तो ऑब्वियसली 52.5 एमसीक्यूज कैसे होंगे, या 53, ठीक है, आप इसे 53 रखते हो नॉर्मली। अच्छा, उसके अलावा हमारे पास केमिस्ट्री के बनते हैं कोई 37.5, ठीक है, अगेन, और फिजिक्स के 25% एमसीक्यूज हैं तो 37.5, और हमारे पास इंग्लिश के बनते हैं अप्रॉक्सीमेटली कोई 15 एमसीक्यू। अब अगर आप इसे मिलाओगे ना, 38 भी कर लो, इसे, इसे भी 38 कर लो, ठीक है, इसे 15 ही रहने दो, तो ये कुल मिला के 150 नहीं बनेगा। तो ये जो हिसाब किताब नॉर्मली बनता है तो बायोलॉजी के 52 बन, 54 बन जाते हैं और इसके 39 बन जाते हैं। देन हमारे पास फिजिक्स के भी 39 होते हैं, और जो हमारे पास ये होता है इंग्लिश, इसके तकरीबन कोई 18 एमसीक्यूज आ जाते हैं, तो ये मिल मिला के 150 एमसीक्यूज बन जाते हैं। आ, इसके अंदर ये क्राइटेरिया होता है नॉर्मली। अच्छा, पार्ट बी साइकोलॉजिकल टेस्ट, इसके अंदर आपको कुछ नहीं होता, इसमें सिंपल जो है वो आपको 30 मिनट के लिए एक पेपर दिया जाता है, उसके अंदर डिफरेंट स्टेटमेंट्स होते हैं, स्ट्रांगली डिसएग्री, एग्री, ठीक है, न्यूट्रल, इस तरह के कोई ऑप्शंस हो रहे होते हैं। तो इसका इतना प्रॉब्लम नहीं होता, इसका 5% वेटेज होता है नॉर्मली, इसका इतना प्रॉब्लम नहीं होता, ये चल जाता है। अच्छा, इस एग्जाम के अंदर कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, यानी कि अगर आप वन फिफ्टी एमसीक्यूज हैं तो हर एमसीक्यू का एक मार्क है, सही करोगे तो एक नंबर मिल जाएगा और गलत करोगे तो कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, ठीक है। तो जब एग्जाम का टाइम आएगा तो इंशाल्लाह I will be explaining you whole the stuff के किस तरीके से आपने एग्जाम को अटेम्प्ट करना है, तो उसके लिए भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, सही है। अच्छा, फिर हमारे पास आता है कि सर आंसर शीट कैसे फिल करनी होगी, क्या करना होगा, वो इंशाल्लाह हम जब एग्जाम करीब आ रहा होगा तो हम बहुत सारी चीज़ें और डिस्कस कर रहे होंगे डिफरेंट वीडियोस के अंदर, सही है। अब सवाल ये होता है, जो सबसे बड़ा सवाल है, दैट इज NUMS का जो syllabus है, NUMS का syllabus क्या है, ठीक है, syllabus पे बात करते हैं। NUMS का syllabus इन्होंने कहा है कि ये अपलोड कर देंगे NUMS की वेबसाइट पे, अभी तक तो अपलोड नहीं किया हुआ। इन्होंने यहाँ पे एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात इस दफा लिखी है, the candidates are advised to have a broad based study and not restrict them to the limited syllabi only, ठीक है। अब आ, ये जो अपना syllabus है 2024 का वो अपलोड कर देंगे, लेकिन मोर और लेस syllabus वही 2023 वाला होगा। तो वो मैं इंशाल्लाह ये वाला PDF और जो syllabus वाला PDF है वो मैं दोनों कमेंट सेक्शन के अंदर लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पे अगर आप देखो तो यहाँ पे आपको टेबल ऑफ स्पेसिफिकेशन नजर आ रही है जो इन्होंने लास्ट ईयर syllabus अपना दिया था। अच्छा, इस syllabus के अंदर नॉर्मली कोई इतना वो नहीं है, ये वही syllabus है जो इंशाल्लाह अभी हम कुछ दिनों के अंदर एक वीडियो में बात कर रहे होंगे mdcat के अंदर क्या करना है क्या नहीं करना है, ये सब वही है, सही है।
इसके अंदर कौन कौन से चैप्टर्स आ जाते हैं हमारे पास, अगेन चैप्टर्स पे बात कर लेते हैं। Biodiversity, bioenergetics, biological molecule, cell structure and function, ठीक है। उसके अलावा coordination and control, nervous coordination, chemical coordination दोनों आ जाता है। Enzyme, evolution, life process. Life process के अंदर जो हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम है, लिम्फेटिक सिस्टम है, इम्यून सिस्टम है, रेस्पिरेटरी सिस्टम है, कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम है, ये सब आ जाता है। और फिर कुछ जो छोटे मोटे टॉपिक्स हैं वो बॉटनी के आ जाते हैं। फिर हमारे पास प्रोकैरियोट आ जाता है, रिप्रोडक्शन आ जाता है, सपोर्ट एंड मूवमेंट आ जाता है, वेरिएशन इन जेनेटिक्स आ जाता है। तो इन्होंने इस दफा कैटेगोरिकली ये बात लिख दी है कि आप जो है वो ब्रॉड बेस्ड स्टडी करो। Broad based, broad based study का मतलब ये है कि आपने लिमिटेड Syllabus पे रिस्ट्रिक्ट नहीं होना, इन चैप्टर्स को आपने ब्रॉडली डिस्कस करना है। ब्रॉडली डिस्कस करने का मतलब ये है कि if you are, if you are reading a chapter of for example nervous coordination, you must know what is nerve impulse, what is the, uh, what is the whole phenomena for the generation of nerve impulse, ठीक है, how nerve impulse propagate, ये सारी बातें आपको ऑलरेडी uh, पता होनी चाहिए। तो इंशाल्लाह कुछ दिनों के अंदर मैं एक वीडियो अपलोड कर रहा हूँ ऑन pmdc syllabus पे, तो उसी के अंदर ये सारी चीजें कवर हो रही होंगी, ठीक है। तो इस, इत, इतना इस पे परेशान होने की जरूरत नहीं है। हाँ, बस एक सवाल जो बच्चे अक्सर पूछते हैं कि सर आ, हम फॉर एग्जांपल हैं सिंध के, ठीक है, और हम देना चाह रहे हैं NUMS, तो हम क्या पढ़ें? देखो NUMS के exam के अंदर, NUMS के exam के अंदर I am telling you categorically कि NUMS के exam के अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट टेक्स्ट बुक होती है वो होती है आपकी फेडरल बोर्ड, ठीक है। फेडरल बोर्ड अगर आप आ, NUMS को टारगेट कर रहे हो तो अपने बोर्ड के साथ आपने फेडरल बोर्ड की किताब जरूर पढ़नी है। और NUMS के जो पास पेपर्स होते हैं they are very important, वो बहुत दफा जो है वो रिपीट हो रहे होते हैं। सिंपल आपने जो है वो क्या करना है, अपने बोर्ड के साथ फेडरल बोर्ड की किताब जरूर पढ़नी है, चाहे आप फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी की बात करो, सिंपल सिंपल है, ठीक है। तो फेडरल बोर्ड की किताब आपने जरूर पढ़नी है, बहुत इंपॉर्टेंट है वो किताब। उसके अंदर सिंपल लाइन बेस्ड क्वेश्चंस बन रहे होते हैं, डायग्राम बेस्ड क्वेश्चंस बन रहे होते हैं, बहुत ईजी होता है, कोई इतना मुश्किल नहीं होता, सही है। तो मैंने आपको Syllabus के बारे में बता दिया कि Syllabus वही है, बस अगर उसके अंदर कोई चेंज आया तो वो इंशाल्लाह अपलोड अपडेट करके और फिर अपनी वेबसाइट के अंदर अपलोड कर देंगे। तो जब भी आएगा तो मैं इंशाल्लाह आपको इन्फॉर्म कर दूंगा, सही है। अभी फिलहाल 2023 का Syllabus हम एज आ सैम्पल ले सकते हैं और कर सकते हैं, सही है। अब Apply कैसे करना है, Apply NUMS की वेबसाइट है, उसके ऊपर सारे registration प्रोसेस आ रहा होगा। Let me show you, just see, this is the website जिस पे NUMS का सारा स्टफ आ रहा होता है। यहाँ पे आपको नजर आ रहा है इन्होंने mdcat NUMS 2024 for admission in MBBS BDS, यहाँ पे इन्होंने एडवर्टाइजमेंट दिया हुआ है, यहीं से आप एडवर्टाइजमेंट भी डाउनलोड कर लोगे, कोई मसला नहीं है, वरना मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर लिंक भी दे रहा होऊंगा। सही है। अब REGISTRATION प्रोसेस के अंदर नॉर्मली जो है वो आ, क्या क्या चाहिए होता है देख लो, लास्ट ईयर का है, ठीक है। लास्ट ईयर के अंदर इन्होंने जो एग्जाम लिया था वो थर्ड सितंबर को लिया था। और क्या क्या चाहिए था अगेन आपका C N I C, बेफॉर्म, नाइकॉप या पासपोर्ट जो भी है। अच्छा, उसके अलावा आपके पास अगेन आपके पास एसएससी यानी कि मैट्रिक या ओ लेवल्स की मार्कशीट होगी। उसके अलावा आपके पास फर्स्ट ईयर का रिजल्ट होगा, ये सारी चीज़ें। उसके अलावा पासपोर्ट साइज, पासपोर्ट साइज पिक्चर, ठीक है, जिसका ब्लू बैकग्राउंड हो, और उसके अलावा C N I C, बेफॉर्म या नाइकॉप पासपोर्ट की पिक्चर वगैरह। ये सिंपल प्रोसेस है। जब वो आएगा, अपडेट होगा तो मैं इंशाल्लाह आपको इन्फॉर्म कर रहा हूँ। सही है। तो बेसिकली ये सारा प्रोसेस है NUMS के एग्जाम का, सही है। और किस तरीके से प्रिपेयर करना है मैंने आपको बता दिया कि कि किसी भी सब्जेक्ट के लिए आपने अपने बोर्ड की किताब के साथ आ, देखना पढ़ना ज़रूर है फेडरल बोर्ड को। और ऑब्वियसली पूरे पाकिस्तान की बहुत कम सीट्स हैं आर्मी मेडिकल कॉलेज के अंदर, तो ऑब्वियसली मेरिट जो है वो 93, 94, 95 तक जा रहा होता है, सही है। तो in order to prepare yourself for NUMS, ठीक है, तो आपको फिर सारी चीज़ों को बहुत अच्छी तरीके से ग्रास्प करना होगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम इसका सारा REGISTRATION प्रोसेस, किस तरीके से रजिस्टर करना है, वो सारी चीज़ों पे बात कर रहे होंगे। अच्छा, अब यहाँ पे एक सवाल यह आता है कि सर हम आ, हमारा टारगेट है हमारे जो भी सूबे का मेडिकल कॉलेज है, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज, वो फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करूं सिंध की तो सिंध का, कराची की तो कराची के बच्चे का। फॉर एग्जांपल एक बच्चा कहता है सर मेरा तो टारगेट है Dow University of Health Sciences, या मेरा तो टारगेट है J S M U, K M D C, S M B B M C Lyari, या लम्स या चांडका, तो क्या मैं NUMS MDCAT दूं या नहीं दूं? देखो मोस्ट मोर और लेस मोर और लेस इस दफ़ा जो आपका pmdc वाला MDCAT होना है वो मोर और लेस आपका सितंबर में होने वाला है। फर्स्ट वीक में तो नहीं होता ऑब्वियसली, फर्स्ट वीक के बाद ही होगा, यानी कि सेकंड वीक के अंदर, जल्द से जल्द भी हुआ तो सेकंड वीक के अंदर या थर्ड वीक के अंदर जा रहा होगा। तो आ, क्या मुझे एग्जाम ये देना चाहिए या नहीं देना चाहिए? मेरा तो टारगेट ये नहीं है। तो देखो मैं आपसे ये कहूंगा कि if you are appearing for the first time, if you are appearing for the first time in MDCAT, PMC MDCAT, आपका pmc mdcat से पहले NUMS MDCAT हो रहा है, तो आपको एग्जाम एनवायरनमेंट से फेमिलियर होने में बड़ी आसानी होगी अगर आप अपना NUMS MDCAT as a practice ही दे दो।
आप प्रैक्टिस करो और प्रैक्टिस करके आप एग्जाम दे दो, ठीक है। भले से आपका टारगेट ये नहीं है, आपका टारगेट अपना सूबाई मेडिकल कॉलेज है, लेकिन अगर आप ये दे दोगे तो इससे बड़े फायदे होंगे। पहला फायदा, आप एग्जाम एनवायरनमेंट के अंदर रह के, आ, उसको जो है वो उस स्ट्रेस को फील कर सकोगे। आया आप उस स्ट्रेस पे काबू पा रहे हो, नहीं पा रहे, क्या करना है, किस तरीके से करना है, वो सारी चीजें आपको पता लग रही होंगी। उसके अलावा आपकी एक प्रिपरेशन का, अ, रियलिटी चेक भी हो जाएगा कि आपकी प्रिपरेशन कितनी है, ठीक है, तो आपको अंदाजा हो जाएगा। तो मैं अगेन आपसे ये कहूंगा कि if you are appearing for the first time in pmdc mdcat, go for NUMS MDCAT। इससे आपकी प्रिपरेशन, आपकी जो एग्जाम सॉल्विंग एबिलिटी है वो बहुत अच्छी हो रही होगी। That's my opinion, आप इसको अपनी तरीके से देख सकते हो, सही है। बहरहाल जिनका टारगेट नम्स है और या तो उनका टारगेट, अ, नम्स के साथ जो प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस हैं वो तो वो तो लाजमी तौर पे NUMS MDCAT के अंदर अपेयर होंगे, क्योंकि उसके बगैर उनको एडमिशन पॉसिबल नहीं है। अगर आप नम्स देते हो, अ, अगर आप नम्स के, अ, रिलेटेड जितने भी मेडिकल कॉलेजेस हैं उनके अंदर जाना चाहते हो तो नम्स देना है और M P M D C M D CAT देने की जरूरत नहीं है, सही है। ये सिंपल सी सारी कहानी है जो मैंने आपको बताई। अब जब रजिस्ट्रेशन प्रोसेस स्टार्ट होगा तो इंशाल्लाह मैं और डिटेल के अंदर बहुत सारी चीजों को डिस्कस कर रहा हूँ। So the first mdcat test जो इस ईयर है वो ऑब्वियसली स्टार्ट कर दिया नम्स ने, एंड, uh, इंशाल्लाह अब जब रजिस्ट्रेशन प्रोसेस स्टार्ट होगा then we'll proceed with the next video जिसके अंदर हम रजिस्ट्रेशन वगैरह की बात कर रहे होंगे। तो भाई आज के लिए हम इतना ही रखते हैं। स्टिल अगर आपका कोई सवाल है, कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी मसला है, so you can, uh, write your, write your message in the chat box, इंशाल्लाह मैं आपको रिस्पॉन्ड कर रहा हूँ, सही है। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक जरूर करना और अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करना जिनको नम्स के बारे में थोड़ी बहुत, अ, एम्बिग्विटी है कि नम्स क्या है, नम्स कैसे देना है, देना चाहिए, नहीं देना चाहिए, टेस्ट, अ, किस तरीके से आएगा, क्या सारी चीजें होंगी, वो आपको पता लग रहा होगा, सही है। अच्छा, अ, तो फिर आज के लिए इतना ही रखते हैं। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होती है नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।